हेलो दोस्तों, आप सभी का हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो को बनाने में मुझे बहुत ज़्यादा समय लगा है, लेकिन आपको इसे लाइक करने में एक सेकंड लगेगा, तो प्लीज़ लाइक कर दें। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे फ्रिज का पानी पीने से होने वाले नुकसान के बारे में, तो आइए जानते हैं। गर्मी के दिनों में सामान्यतः ठंडा पानी पीने से प्यास बुझती है और ठंडा पानी पीना मन को भाता ही बहुत है। यही कारण है कि कई लोग फ्रिज का एकदम ठंडा और चिल्ड वाटर पीना पसंद करते हैं, लेकिन हम आपको बता दें कि फ्रिज का पानी पीने से कई प्रकार के नुकसान होते हैं जो आपको जानना बहुत ही ज़रूरी है। नंबर एक, फ्रिज का पानी स्वास्थ्य के लिए नुकसानदायक हो सकता है और इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि फ्रिज पानी को कृत्रिम तरीके से ठंडा करता है, जो कि नुकसानदायक होता है। नंबर दो, फ्रिज का एकदम ठंडा पानी पीने से बड़ी आंत सिकुड़ जाती है, जिससे वह अपना काम ठीक तरीके से नहीं कर पाती। परिणाम स्वरूप सुबह ठीक से पेट साफ नहीं हो पाता और मल पेट में ही सड़ता रहता है। नंबर तीन, फ्रिज का ठंडा पानी पीने से कब्ज लंबे समय तक हो सकता है, जिससे आपका पूरा पाचन तंत्र गड़बड़ा सकता है और इससे कई प्रकार की बीमारियां जन्म ले लेती है। आयुर्वेद में कब्ज को सारी बीमारियों की जड़ कहा जाता है। नंबर चार, अत्यधिक ठंडा पानी पीने से शरीर की कोशिकाएं सिकुड़ जाती है और ठीक तरीके से काम नहीं कर पाती। इसका असर आपके मेटाबॉलिज्म और सेहत पर सीधा पड़ता है। यह आपकी धमनियों को कम भी कर सकती है। और दोस्तों, नंबर पाँच है, फ्रिज का पानी पीने से गला खराब होने की संभावना ज़्यादा रहती है। रोज़ाना अगर आप इस आदत को जारी रखेंगे, गले, फेफड़े और पाचन तंत्र के रोग हो सकते हैं। तो दोस्तों, ये था आज का हमारा वीडियो। आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा सभी लोगों के साथ दिल खोलकर शेयर करें ताकि उन्हें भी पता चल सके कि फ्रिज का पानी पीने से कौन-कौन से नुकसान होते हैं। और अगर आप हमारे इस YouTube channel Alpha Monitor पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद घंटी के बटन पर भी क्लिक कर लें ताकि आपको मिलते रहे नए नए वीडियोज़ सबसे पहले।